अगर आप लोग Abhishek को Criminal कहते हैं, अगर Isha Bigg Boss के घर में तेज तेज चीख चीख कर Abhishek को Criminal कहती है, तो भाई आप भी Isha उतनी ही उस क्राइम की हकदार हो, क्राइम पार्टनर हो और आप भी हाफ Criminal हो। नमस्कार, आप देख रहे हैं चैनल Telly Khazana। चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर आना। मेरा दूसरा चैनल राहुल भोज कॉमेडी है, कमेंट सेक्शन में मैंने लिंक पेस्ट कर दिया है, एक बार जाइए, जाके ढेर सारा प्यार बरसा डालिए। अब दोस्तों Abhishek की अगर बात करें तो Abhishek के ऊपर सबसे बड़ा इल्जाम Criminal का लगता है। ये सचमुच में हैरान कर देने वाली बात है और इस बात पे सलमान साहब को बात उठानी चाहिए, लिटरली उठानी चाहिए, क्योंकि आप पहले तो एक लड़के को फिजिकल असॉल्टर बना देते हो, फिर उसके बाद आप दूसरे उस लड़के को घर के अंदर एक Criminal बना देते हो, जबकि आप बिस्तर उसी के साथ शेयर करना चाहते हो जब तक आपका अपना खुद का बॉयफ्रेंड नहीं आया था। अब दोस्तों Isha की अगर बात करें तो हम सबको पता है कि Isha और Abhishek का रिश्ता था। क्रिमिनल्स क्या होते हैं? जो कुछ क्राइम करते हैं, राइट? और अगर आप लोग देखेंगे तो इस पर्टिकुलर स्टोरी में दोनों ही Criminal हैं, क्योंकि दोनों ने ही एक दूसरे के साथ क्राइम किया है। Abhishek की अगर बात करें तो Isha खुद कहती है न्यू ईयर का थर्टी फर्स्ट सेलिब्रेशन था, Abhishek उसके घर में थी वो, और Abhishek को इतना गुस्सा आ गया था कि उसने मुझे थप्पड़ मारा था और आंख के नीचे काला काला था, ठीक है। हालांकि यहां पे उसने उस पर्टिकुलर डेफिनेशन को लेकर Abhishek को Criminal बना डाला, क्योंकि Abhishek ने उसको मारा था। लेकिन अगर Isha वहां से चुपचाप निकल जाती तो भाई वो कहीं ना कहीं बच जाती, वो क्राइम के हकदार नहीं होती। लेकिन Isha ने क्या किया, Isha ने उस पर पलटवार किया था, Isha ने उसके फेस को नोचा था, Isha ने उसकी चेस्ट में नाखून गाड़े थे, और ये बात खुद Abhishek भी बोलते हुए नजर आए हैं। तो भाई यहां पर एक तरफा स्टोरी क्यों, क्यों Abhishek को आप बदनाम कर रहे हैं ये बात कह के कि वो Criminal है? क्यों यहां पर Isha की कोई बात नहीं करता? क्यों वीकेंड के वार पे Abhishek को बैश किया जाता है जबकि मुद्दा ऑलरेडी Isha ने शुरू किया था? क्यों Isha को कहा जाता है कि ये घर चला रही हैं, रिश्तों को चला रही हैं? जब आप Isha को इतनी सारी बेनिफिट्स और फैसिलिटीज देकर अंदर भेज रहे हैं और उसमें भी अगर वो परफॉर्म नहीं कर पाती तो ठीक है, लेकिन वो थोड़ा बहुत परफॉर्म कर रही है तो आप Isha की वाहवाही कर रहे हैं और Abhishek को विलन बना दे रहे हैं। तो ये तो भैया ब्यूटी और बीस्ट हो गया, ब्यूटी हो गई हमारी Isha और बीस्ट हो गया Abhishek. तो ये किस तरीके का मामला है? तो आप अगर ये बात कहते हैं तो एक बात सोचिएगा जरूर, अ-, अगर उस मुद्दे को लेकर, उस पर्टिकुलर इंसिडेंट को लेकर अगर आप Criminal Abhishek को बनाते हैं तो आपने भी मार खा के चुपचाप जो है आप चली नहीं गए थे, आपने भी उसके फेस को नोचा था, आपने भी उसको नाखून लगाए थे, चेस्ट पे नाखून लगाए थे। तो ये बात हुई है दोस्तों। खैर वैसे इस पर आपको क्या है कहना, ये तो खुद Isha ने ही बताई है बात, लेकिन कमेंट सेक्शन में जरूर जाएं और बताएं जरूर। सोशल मीडिया पे बातें चल रही हैं तो मैंने सोचा आपको भी इस बात की जानकारी दे दूं। और क्या, देखते रहें आपका फेवरेट चैनल Telly Khazana।